Sharad Purnima पर इस बार रहेगा चंद्र ग्रहण का साया। सूतक से पहले खीर बनाने, गाय के दूध में कुशा डालने से रहेगा शुद्ध। सूतक लगा, लगने से दोपहर बाद बंद हो जाएंगे मंदिरों के पट। sharad purnima पर पूजन अर्चन एवं अन्य कार्यक्रम दिन में ही होंगे। इस बार sharad purnima के पर्व पर चंद्रग्रहण के साय में मनाया जाएगा। इस दिन चंद्रग्रहण रहेगा जो भारतवर्ष में दिखाई देगा। चंद्रग्रहण मध्य रात्रि में पड़ेगा एवं इसकी सूतक दोपहर से ही प्रारंभ हो जाएगी। sharad purnima पर पूजन अर्चन सहित अन्य कार्यक्रम दिन में ही आयोजित होंगे। वहीं चंद्रमा की शीतल रोशनी में बनने वाली खीर भी इस बार ग्रहण के कारण मध्य रात्रि में नहीं बन पाएगी। ऐसे में ग्रहण समाप्ति के बाद ही खीर बना सकेंगे। लेकिन खीर बनाने के लिए गाय के दूध में कुशा सूतक से पहले जरूर डाल दें, क्योंकि कुशा डालने से गाय का दूध शुद्ध रहेगा और आप बाद में खीर बना सकेंगे।
बनाई जाएगी या क्या बीच में बनेगा?
ऐसा है कि सबसे बड़ी बात है, इस बार sharad purnima पर ग्रहण पड़ रहा है और इसका नाम है चंद्र ग्रहण। तो चंद्र ग्रहण लगभग एक बजकर के चौवालीस मिनट तक रात्रि रहेगा और इसका जो है स्पर्श रात्रि एक बजकर के पाँच मिनट से दो बजकर के चौबीस मिनट तक ये ग्रहण रहेगा। एक पाँच से दो, एक घंटे लगभग उन्नीस मिनट का ये ग्रहण है।
इसमें पंडित जी खीर बनाने का और ये भोग लगाने का किस तरीके से रहेगा या कब लगाया जाएगा?
ऐसा है कि इसका जो सूतक है इसका तीन प्रहर पहले से लग जाएगा, अर्थात इसका सूतक का जो समय है वो दो बजकर के इसका चार बजकर के पांच मिनट से इसका सूतक लगेगा। तो इसके पहले इसका ये कि दूध वगैरह गाय की लगा, दूध वगैरह की व्यवस्था चार बजे के पहले कर लें, उसमें कुशा डाल लें। कुशा डालने मात्र से उसकी शुद्धि रहती है, ढक करके रखें। किंतु दो बजकर के जब चौबीस मिनट पर ग्रहण सम, समाप्त होगा, इसके बाद स्नान करके पूजन करके वो फिर इसके बाद sharad purnima का पूजन।